Good evening everybody, exam में आप सभी का स्वागत है। मैं अवनीश। चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास आज की। और बहुत सारे लोगों को बहुत दिन से इंतजार था कि civil का गोला जो सीरीज हम स्टार्ट करने वाले थे वो कब से स्टार्ट होगी, तो वो मैं आज से ही स्टार्ट कर रहा हूं। और इसमें मैं आपको दस मिनट, मैक्सिमम टेन मिनट्स के अंदर कोई भी एक टॉपिक लेके आऊंगा और वो बिल्कुल अच्छे समझाऊंगा जो आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछ जाते हैं और आप वो बहुत कम पढ़ते हैं, तो उन सभी टॉपिक को हम यहाँ पे कवर करेंगे। तो this is a series. आज हम जो स्टार्ट करेंगे वो है आपका स्टोन मैसनरी, जिसमें हम पढ़ते हैं रबल मैसनरी के बारे में, अशलर मैसनरी के बारे में, जिस टॉपिक को आप अक्सर छोड़ दिया करते हैं उसके बारे में आज हम बात करेंगे। तो now topic is rubble masonry. ठीक है, चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं कि मैसनरी होता क्या है। मैसनरी का मतलब ये होता है कि यदि आपके पास कोई भी वॉल है और वो आपके पास स्टोन से बनी या ब्रिक से बनी और उसमें आपने मोर्टार को मिक्स किया, उसको हम बोलते हैं मैसनरी। जैसे आपकी ब्रिक मैसनरी होती है, जैसे आपकी स्टोन मैसनरी होती है। तो यहाँ पे मैंने आपको जो शेप दिखाई है वो स्टोन की दिखाई है, क्योंकि हम यहाँ जो पढ़ रहे हैं वो स्टोन मैसनरी पढ़ रहे हैं। तो stone masonry is only the mixture of stone and साथ में आपने क्या किया है, मोर्टार को ऐड किया, ये आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट नेक्स्ट हम बात करते हैं कि जो क्लासिफिकेशन है स्टोन मैसनरी का वो कौन कौन सा होता है। तो दो तरह की आपकी स्टोन मैसनरी देखने को मिलती है। पहले को हम बोल देते हैं रबल मैसनरी। क्या बोलते हैं? रबल मैसनरी। और दूसरे को हम बोलते हैं असलर मैसनरी। डिफरेंस क्या होता है ध्यान सुनेंगे। जो रबल मैसनरी होती है वो वो मैसनरी होती है जो अनकोर्स हो, जिसमें आपके पास जो स्टोन के पार्टिकल साइज आप रखेंगे वो डिफरेंट डिफरेंट साइज के हो, शेप के हो। जबकि जो असलर मैसनरी होती है उसमें यूनिफॉर्म होते हैं, साइज की ग्रेडिंग होती है, हमें पता होता है कि हम किस साइज का स्टोन को यूज कर रहे हैं। Now we will discuss the rubble masonry. जब हम रबल मैसनरी की बात करते हैं तो आपको ये शेप दिख रही होगी, दिख रहा है आपको शेप। इस शेप में आपको दिखने में देखने में आपको ये लगेगा कि इसमें बहुत सारे स्टोन आपने यूज किए हैं, लेकिन क्या ये स्टोन की शेप सबकी सेम है? नहीं, सबकी जो शेप है वो अलग अलग है, सब में जो जॉइंट्स है वो अलग अलग है, सारे सारे अनकोर्स्ड हैं। अनकोर्स मतलब क्या होता है कि उनकी ग्रेडिंग नहीं की गई है। तो that is called the rubble masonry. ये आपके पास ये होते हैं, ये चार टाइप के होंगे, मतलब प्रॉपर्टीज चार टाइप की होंगी। कौन सी? अनड्रेस्ड है, मतलब आपने इनको ग्रेडिंग नहीं दी। दूसरा क्या है? इरेगुलर है, शेप सबकी अलग अलग है। वाइड इन इरेगुलर जॉइंट, सबके जो जॉइंट्स है वो अलग है। यहाँ पे कम मोटार, कहीं पे ज्यादा मोटार, कहीं पे बिल्कुल कम मोटार लगा दिया। That is called the irregular joints and such they require the more mortar. जब आपके पास डिफरेंट टाइप के पार्टिकल्स होंगे, उन सबको जोड़ने के लिए आपको पता ही नहीं कि कितनी मोटार यूज करनी है, तो हम यहाँ पे डिफरेंट टाइप के पार्टिकल्स को यूज करेंगे। उसके लिए डिफरेंट टाइप की मोटार को यूज करना पड़ेगा और उस मोटार की जो क्वांटिटी होगी वो ज्यादा होगी। ठीक है, नेक्स्ट नेक्स्ट हम बात करते हैं जो जो आपके पास रबर मैसनरी है वो आपकी चार टाइप की होती है। कितने टाइप की होती है? चार टाइप की। पहले आपकी होती है रैंडम रबल मैसनरी, वो भी दो टाइप की है, अनकोर्स्ड और बिल्टअप कोर्स। मतलब कोई भी पार्टिकल आपने उठा के यूज कर लिया, that is called the uncoursed.
बिल्ट अप कोर्स मतलब क्या है कि जो कोर्स है वो एक पैटर्न में यूज कर रहे हैं। पहले एक पैटर्न यूज किया गया होगा, फिर दूसरा पैटर्न यूज किया गया होगा, फिर थर्ड पैटर्न यूज किया गया होगा, उसको हम बोलते हैं आपके पास बिल्ट टू कोर्स। फिर स्क्वायर रबल मैशनरी मतलब जो मैशनरी है वो आपकी स्क्वायर शेप की है, उसमें भी अनकोर्स होगा, बिल्ट टू कोर्स होगा और एक रेगुलर कोर्स आपने यूज किया गया होगा, उसको हम बोलेंगे। नेक्स्ट नेक्स्ट हम बात करते हैं मिसलेनियस टॉपिक। जो मिसलेनियस टाइप है वो आपके पास है पॉलीगन और फ्लिंट टाइप की, ये भी हम पढ़ेंगे। और जो लास्ट होता है, जो फोर्थ टाइप है, वो आपके पास है ड्राई रबल मैशनरी। कौन सी? Dry rubble masonry. अब पढ़ते हैं सबसे पहले आपके पास अनकोर्स रैंडम रबल मैशनरी। ये जो अनकोर्स रैंडम रबल मैशनरी है ये सबसे पुरानी है, सबसे चीप है। जो पहले के मॉन्यूमेंट बनते थे, वॉल बनते थे बाहर की लड़ाई को रोकने के लिए, वो इसी के बने होते थे। आपको दिख रहा होगा यहाँ पे डिफरेंट टाइप के आपने पार्टिकल्स को यूज किया ना, ये देखो ये अलग पार्टिकल है, ये अलग पार्टिकल्स है। यहाँ पे कई जगह आपका टी टी लिखा हुआ है, दिख रहा है आपको, ये टी लिखा हुआ है, ये टी लिखा है, इसको हम बोलते हैं थ्रो। ये थ्रो क्या होता है कि देखो क्या होगा, जब आपने अपनी मैशनरी को जोड़ा होगा तो क्या होता है, हम जब मैशनरी बनाते हैं स्टोन की तो हम दो स्टोन को मिला के बनाते हैं, ऐसे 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 मिला के बनाते हैं। उन दोनों स्टोन्स के, के बीच में उनको जो जोड़ने का मतलब आउटर वॉल को इनर वॉल से जोड़ने का जो काम करता है उसको हम थ्रो बोलते हैं। और ये थ्रो हम यूज कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ये आपको देख रहा होगा, it is called, क्या बोलते हैं इसको, इसको हम बोलते हैं अनकोर्स रैंडम रबल मैशनरी। ये डिफरेंट साइज की होंगी और ये यूनिफॉर्म साइज की नहीं होती है, ये बात ध्यान रखेंगे। और जो विड्थ ऑफ the joint होती है वो ज्यादा इसमें पाई जाती है, इसलिए हम इसको अनकोर्स का नाम देते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं built to course. Built to course में देखो आप शेप एक देखे होंगे, देखेंगे कि जो, जो साइज आपका यहां पे यूज किया गया है, एक पर्टिकुलर साइज के बाद उसी पैटर्न को हम यूज करेंगे। तो बेसिकली क्या होता है, इसमें जो आपकी विड्थ है उसको क्या करते हैं, उस, उसको आप वेरी करते हो, मतलब थिकनेस को यहाँ पे वेरी कर देते हैं। वहां पे क्या था, वहां पे थिकनेस आपकी वेरी कर रही है पर उसकी शेप नहीं पता आपको, उसका साइज नहीं पता आपको। लेकिन यहाँ पे क्या होगा, जो डिफरेंट टाइप के आप थिकनेस को यूज करेंगे मैशनरी के अंदर वो आपको पता होगा, that is thirty to forty five centimetre पाई जाती है। नेक्स्ट नेक्स्ट हम बात करते हैं square rubble. Square rubble masonry जो होती है वो स्क्वायर शेप की होती है। यहाँ पे आपके पास एक पैटर्न दिख रहा होगा आपको, ठीक है। ये देखो यहाँ पे जो एल वाला पार्ट है उसको हम लेवलर बोलते हैं, जो आर वाला पार्ट है, जो आपका आर वाला पार्ट है उसको हम राइजर बोलते हैं, और जो आपका एस वाला पार्ट है उसको हम स्नॉक बोलते हैं। जब आप अपने स्टोन को एक स्ट्रेट बेड पे यूज कर रहे हैं, एक स्क्वायर स्टोन बना रहे हैं, वहां पे इसको यूज करते हैं, इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं, स्क्वायर रबल बोलते हैं। ये आप ध्यान रखेंगे। और ये इसमें क्या होगा, इसमें आपके पास जो स्टोन हम यूज करेंगे वो ड्रेस्ड होंगे, मतलब आपने उनके अच्छे से ड्रेसिंग करी होगी, उनको ग्रेडिंग में लिखा गया होगा। नेक्स्ट नेक्स्ट हम बात करते हैं built to course. Built to course कौन से होते हैं यहाँ पे, वो भी स्क्वायर पैटर्न के होंगे। They use the same stone are used for the uncoursed masonry. Here work is carried out in the course of varying depth. मतलब क्या है, यहाँ पे जो डेप्थ होगी वो वेरी करेगी आपके डिफरेंट डिफरेंट पार्टिकल्स में। देखो यहाँ पे, देखो यहाँ पे आपकी डेप्थ वेरी करी, फिर आपकी यहाँ पे डेप्थ वेरी करी, फिर आपकी यहाँ पे डेप्थ वेरी करी। तो हर आपकी जो डेप्थ के साथ साथ जहां पे आपकी थिकनेस आपने स्टोन में प्रोवाइड की वहां पे आपकी डेप्थ वेरी कर रही है, उसी को हम बोलते हैं बिल्ड टू कोर्स। तो यहाँ पे आपकी वेरिंग डेप्थ होगी, ठीक है। तो एक बात और ध्यान रखेंगे कि इसमें हम ईच कोर्स के लिए, इसको हम बोलते हैं कोर्स, ईच कोर्स के लिए आप डिफरेंट टाइप के स्टोन को यूज करते हैं, इसलिए हम इसको बिल्ड टू कोर्स का नाम देते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट हम बात करते हैं रेगुलर कोर्स। रेगुलर कोर्स में क्या होगा, पैटर्न रेगुलर रहेगा। जैसे ये देखो जरा ध्यान से, यहां पे जो पैटर्न आपको दिख रहा है ये वाला पैटर्न, क्या यहीं पे वो वाला पैटर्न आपको दिख रहा है, क्या यहीं पे ये वाला पैटर्न आपको दिख रहा है? इसको हम बोलते हैं स्क्वायर रबल रेगुलर कोर्स के बारे में। This type of masonry the wall consist of various course of different height but the height of the stone particular course is same. मतलब क्या है, हो सकता है कि आपने जो डिफरेंट टाइप के कोर्स में स्टोन अलग अलग यूज करे हो, लेकिन यहां पे जो जितने भी स्टोन आप यूज करेंगे उन सबकी हाइट सेम रहेगी किसी एक पर्टिकुलर कोर्स के अंदर। एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा कि बताओ वो कौन सा मैशनरी होता है जिसमें एक पर्टिकुलर कोर्स में आपने डिफरेंट टाइप के पार्टिकल को यूज किया होगा लेकिन उनकी हाइट सेम रही होगी, that is called the regular course. उसको हम रेगुलर कोर्स का नाम देते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं पॉलीगन रबल मैशनरी। जब आपके पास बहुत सारा स्पेस छोड़ा जाता है, वॉइड छोड़ा जाता है आपके स्टोन के बीच में, उसको हम पॉलीगन बोलते हैं और in the form of irregular polygon की शेप में इसको बना देते हैं। बात करते हैं फ्लिंट वेलिंग के बारे में। फ्लिंट वेलिंग क्या होती है? Is use masonry are flint और cobble vary with the thickness from seven point five to fifteen centimetre और लेंथ आपकी होती है तीस से सेंटीमीटर। मतलब शेप देखो जरा एक बार, शेप ऐसी है। यदि जो फ्लिंट टाइप की होगी उसमें आपने डिफरेंट टाइप के पार्टिकल को यूज किया होगा, लेकिन आपने एक पर्टिकुलर बेड पे एक लेसिंग दी होगी जिससे जो ऊपर वाले आपके पास स्टोन होंगे उनको एक स्टेबिलिटी मिलेगी। जैसे यहां पे आपको मिल रही है लेसिंग कोर्स में आपको मिल रही है, यहां पे लेसिंग कोर्स में आपको मिल रही है। जो ऊपर वाले आपके स्टोन्स हैं उनको एक पर्टिकुलर बेड मिल रहा है, इसलिए हम इसको नाम देते हैं, क्या नाम दिया हमने इसको, इसको हमने नाम दिया फ्लिंट वेलिंग। इसलिए आप ध्यान रखेंगे कि जो इसकी थिकनेस है वो कितनी होती है, तो थिकनेस यहाँ पे आपको दी हुई है कितनी, सेवन पॉइंट फाइव से लेके पंद्रह सेंटीमीटर के बीच में, और साथ में जो इसकी लेंथ होती है वो तीस से पंद्रह सेंटीमीटर के बीच में लाई करती है। और ये जो स्टोन होते हैं ये आपके ब्रिटल होंगे और हार्ड रहेंगे, मतलब ये आपके कंप्रेशन को झेलेंगे, ये आप ध्यान रखें, ठीक। नेक्स्ट नेक्स्ट हम बात करते हैं आपके पास ड्राई रबल मैशनरी के बारे में। ड्राई रबल मैशनरी में क्या होता है, जैसे जैसे आपकी हाइट बढ़ती है वैसे वैसे स्टोन की जो आपके पास पर्टिकुलर विड्थ है वो कम होती जाती है। This type of masonry mortar are not use. यहां पे आपने मोर्टार को यूज नहीं किया। हम जैसे क्रिकेट में ग्राउंड पे अपने आ, क्रिकेट के क्या बनाते हैं, विकेट बनाते हैं, तो हम क्या करते हैं, ईंटों से बनाते हैं, एक ईंट एक ईंट लगाई, फिर छोटा करते चले गए ऐसे करते हुए, तो उसको क्या बोलते हैं, उसी को हम ड्राई रबल मैशनरी का नाम देते हैं। This type of masonry mortar are not used. This type of construction is cheap, skill workship is required for the execution and dry rubble masonry. It is provided for the non-load bearing wall. यदि आपकी आपने ऊपर से लोड लगा दिया तो यहाँ पे स्पेस कम है, यहाँ पे स्पेस ज्यादा है, यहाँ से बिखर जाएगा ये। तो ये जो वो, ये जो मैशनरी यूज की जाती है वो नॉन लोड बियरिंग वॉल के लिए यूज की जाती है, ये आप ध्यान रखेंगे। तो आज आपने सीखा आज की क्लास में आपने क्या सीखा? आज की क्लास में आपने सीखा कि जो रबल मैशनरी है वो होती क्या है। पहले बात तो मैशनरी क्या होती है। मैशनरी आपकी दो टाइप की, यदि आप स्टोन को यूज कर रहे हैं, पहली आपके पास है रबल, दूसरा है अशलर। और रबल के बारे में जितने भी पॉइंट बन सकते थे, कोर्स क्या होता है, अनकोर्स क्या होता है, बिल्ट क्या होता है, स्क्वायर पैटर्न कौन सा है, फ्लिंट पैटर्न कौन सा है, ड्राई पैटर्न कौन सा है, वो सभी मैंने आज क्लास में कवर किया है। इसकी जो पीडीएफ है वो आपको मिल जाएगी Telegram group ever exam tag पर, everexam टैग पर, everexam टैग पर इसकी जो पीडीएफ है वो आपको मिल जाएगी। और कल रात को eight thirty eight thirty P M tomorrow हम क्या करेंगे, जो अभी आपके एग्जाम आ रहे हैं उन सभी के लिए मॉक टेस्ट लेके आए हैं। All state mock test, all state level, all state level mock test, ठीक है। ये आपके मॉक टेस्ट हैं और ये आपके फुल लेंथ रहेंगे, ठीक है। फुल लेंथ मतलब क्या है कि इसमें मिक्स प्रैक्टिस क्वेश्चंस रहेंगे जो हम कराएंगे, क्योंकि अभी आपके बहुत सारे रिसेंटली एग्जाम आ रहे हैं, तो हम यहाँ पे टोटल आपके आठ से दस टेस्ट लगाएंगे, आठ से दस टेस्ट हम यहाँ पे मॉक लगाएंगे कल से एट थर्टी। तो इसी हफ्ते जो आपका हफ्ते आ रहा है, आज संडे है, ये मैं क्लास रिकॉर्ड कर रहा हूं रात को, जिससे कि आपको मिल जाए। और रोजाना मैं आपके लिए ये जो दस का गोला वाली सीरीज है वो स्टार्ट करते रहेंगे, इससे आपको कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा और इसके हम एक प्लेलिस्ट बना देंगे। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज कमेंट करेंगे, शेयर करेंगे और सब्सक्राइब करेंगे चैनल को। और कोई आपका सुझाव है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मिलते हैं फिर कल शाम को आठ बजे, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।